असलाम लेकूम वाइकम टू कमपेंटिटिव एक्सेम कोजिंग चैनल आज ASF एरपोर्ट सिक्यूरिटी फोर्स के उन कैंडिडेट्स की कन्फूशन दूर कर लेते हैं जिनको मैसिज या कॉल इंट्रवीव के रिसीव नहीं हुई वो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सबस्क्राइब कर लें बेल आइकन पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन को आउन कर लें अगर आपने MOD, Ministry of Defense या फिर ASF, Airport, Security Force के इंस्पेक्टर और Assistant Director की सीड्स पर अप्लाई किया है और त्यारी करना चाहते हैं तो पेड ट्लासिस के लिए WhatsApp पर राप्ता करें या फिर इनके अपडेट के लिए ग्रूप बनाया गया है ग्रूप का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी और पिन कुमेंट में बिन कर दिया गया है आज की वीडियो का बकाइद्र आखास करते हैं सकिप्ट किये बिना वीडियो को मकमल वाच करें ताके आपको आपके सब सवालों का जवाब मिल सके वीडियो को शुरू करते हैं वो केनिडेट्स जिनको लगता है कि उन्होंने written में अच्छा perform किया था और उन्हें call आई होगी या फिर message आया होगा या फिर मुझे interview की call आनी चाहिए तो ऐसी सुरत में हम कैसे merit में check list कर सकते हैं merit की जो list है वो कैसे check कर सकते हैं या फिर list में अपना name देखना चाहता हूं ठीक है वो students चो ये कहते हैं कि मुझे interview की call आनी चाहिए थी तो ऐसी सुरत में हम कैसे check करें कि हम pass हैं या fail हो सकता है मैं pass हूँ मैं list में अपना name देखना चाहता हूँ या फिर reject कर दिया गया हूँ तो मैं reason जानना चाहता हूँ कि मुझे reject क्यों किया कि आप बहुत से ऐसी के इन डेट्स भी है जिन्होंने 35 प्लस मार्क्स हासिल किये है और इन्हें interview के message और calls आई है ठीक है और उनके interview हो रही है आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आप कैसे check कर सकते हैं कि आप pass हैं या fail merit का आप यही असूल कहा जाता है कि जिनको message, call, interview के आई है वो ही pass हैं बाकी fail है list आपकी कब बनती है तो मैंने पिछली वीडियोज में भी बताया था कि list जो है वो final selection के बाद बनती है इस बात का मतलब यह है कि जब आप interview दे देते हैं तो फिर पता चलता है कि merit क्या बना इस साल का merit list भी तब ही पता चलेगा जब आपकी final interview हो जाएंगे अगर interview के बाद reject किया जाता है तो फिर वो reason देते हैं कि यह वज़ा बनी आपके reject होने की लेकिन अगर physical के बाद आपको reject किया जाता है तो return के बाद तो उसकी reason नहीं बताई जाती तो इसका तरीका कार यह है कि आप इस तरह चेक कर सकते हैं कि आप pass है या fail है आप जिस दिन आपके शहर में interview हो रहे हैं आप वहाँ जाकर आपका physical और return जिस जगा पर हुआ था उसी जगा पर आपने जाना है ठीक है तो आप उसे भी अपना रॉल नंबर CNIC मतलब ID कार्ड नंबर और नेम बताकर मालूम करवा सकते हैं कि आप का नाम लिस्ट में मजूद है या नहीं कुछ candidates का कहना है कि मेरे नंबर 45 तक थे ठीक है उन्ने confirm शोर्टी है कि उन्होंने कम अस कम भी 45 MCUs बिल्कुल ठीक किये थे लेकिन मेरे फ्रेंड के नंबर मुझे से कम थे उसे फिर भी मैसेजिस इंटर्वियू के रेसीव हो गए हैं जबके उसकी परफॉर्फॉर्मनस भी इतनी अच्छी नहीं थी उसके नंबर भी 40 से कम थे मैंने अच्छी परफॉर्मनस पेपर में दिखाई थी फिर भी मुझे मैसेज क्यों रेसीव नहीं हुआ इसकी एक रीजन ये बनती है कि जब टेस्ट होते हैं तो फिर इंटर्वियू के लिए बुलाने के लिए वो बहुत बारीकी से सब कुछ चेक करते हैं और आपकी क्वालिफिकेशन देखते हैं फिर आपके फिजिकल के नंबर देखते हैं फिर आपके रिटन के नंबर देखते हैं फिर आपके हाइट देखते हैं वेट देखते हैं अब भी नहीं बनती क्योंके कुछ लोग इंट्रिवियू क्लियर करके उन्हें जब जोइनिंग का रेटर इशू कर दिया जाता है और उन्हें बुलाया जाता है कि आप ASF के ट्रेनिंग करने के लिए कराची तश्रीफ ले आएं, तो कराची नहीं जाते ट्रेनिक करने के लिए ठीक है तो फिर वो वेटिंग लिस्ट में मझूद लोगों को काल करते हैं अमीद है आपके लिए वीडियो इंफर्मेटिव हुई होगी, मिलते हैं नेक्स किसी informative वीडियो के साथ दौाओं में याद रखिएगा और चैनल को subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन को on कर लें अलाँ आफिस